हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं FilmiBeat और मैं हूं आपके साथ कृतिका। Sushant Singh Rajput अब इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन सुशांत की यादें हमेशा हमारे दरमियां रहेंगी और पुलिस इस पूरे मामले की जांच में जुटी है। ये सवाल बना हुआ है अभी तक कि आखिरकार Sushant Singh Rajput ने सुसाइड जैसा बड़ा कदम क्यों उठाया। उनके चाहने वाले, उनके करीबी, उनके परिवार वाले अभी तक ये समझ नहीं पा रहे हैं कि आखिरकार सुशांत ने फांसी के फंदे पर लटक कर अपनी जान क्यों दे दी है। पुलिस इस पूरे मामले की तफ्तीश कर रही है, उनके करीबियों के बयान दर्ज किए जा रहे हैं। बता दें कि सुशांत की गर्लफ्रेंड रिया का भी बयान दर्ज किया जा चुका है, यहां तक कि उनके खास दोस्त सिद्धार्थ का भी बयान दर्ज हो गया है और अब इस लिस्ट में नाम शुमार होता नजर आ रहा है उनकी एक्स गर्लफ्रेंड Ankita Lokhande का। बिल्कुल सही सुना आपने, ये जानकारी हम आपको पहले दे चुके हैं कि अब अंकिता का बयान दर्ज होना है, उनसे पुलिस पूछताछ करेगी। लेकिन सवाल यहाँ ये खड़ा होता है कि आखिरकार अंकिता से सुशांत के बारे में किस तरह के सवाल किए जाएंगे। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। ऐसी खबरें हैं पुलिस अंकिता से सुशांत के डिप्रेशन के बारे में सवाल पूछने वाली है। यही नहीं, अंकिता से पूछा जा सकता है क्या सुशांत से ब्रेकअप के बाद भी उनकी बातचीत होती रही है, आखिरी बातचीत इन दोनों के बीच में कब हुई थी, ये दोनों आखिरी बार कब मिले थे। इतना ही नहीं, ये भी पूछा जा सकता है कि अंकिता और सुशांत का ब्रेकअप आखिरकार क्यों हुआ था। क्या अंकिता जानती थी सुशांत की जो मानसिक स्थिति है वो कैसी चल रही है और वो किस किस के टच में थे। ये तमाम सवाल अंकिता से पुलिस पूछ सकती है, क्योंकि पुलिस लगातार इस पूरे मामले को सुलझाने में जुटी हुई है और वो सबूत इकट्ठा कर रही है कि आखिरकार सुशांत क्यों मजबूर हो गए आत्महत्या जैसा बड़ा कदम उठाने के लिए। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।